हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है हमारे और एक नए वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता होगा कि मैंने machine learning project के रिगार्डिंग बहुत सारा प्रोजेक्ट बनाया है, जिसका पहले मैंने 3 प्रोजेक्ट बना रखा है। तो आज मैं आपको जो है बताने वाला हूँ कि कार प्राइस प्रिडिक्ट का जो एक प्रोजेक्ट है कि आपका जो है कार का वैल्यू कितना होगा। तो जो है चलिए अब जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें जो है मैं आपको कार का प्राइस प्रिडिक्ट करके बताने वाला हूँ कि जो आपका कितना परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपका जो होगा। तो चलिए सबसे पहले आपको जो है कार प्राइस प्रिडिक्ट नाम का जो है एक जुपिटर ब्लैंक में ओपन करके नाम दे दीजिएगा। फिर अगर आपको जो है सबसे पहले आप जो है इस टाइप का इमेज लो, हर एक फ्रेंड्स आप अपना हर एक इमेज में मतलब हर एक प्रोजेक्ट में आप इमेज जो है ऐड करते रहेंगे तो जो आपका जो है ज़्यादा बेहतरीन लगेगा। और आपको इमेज ऐड करने का मैं बता देता हूँ कि आपको सबसे पहले फ्रॉम PIL import image करके जो इमेज का कमांड है इसको आपको लिखना पड़ेगा। Import matplotlib dot pyplot as PLT आपको लिखना है। फिर इमेज पाथ, यह जो है हमने जो है जहाँ डाउनलोड किया था उस जगह का जो ये लोकेशन है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो इस जगह पर ही जो है इस जगह पर ही जाकर आप अगर मान लीजिए कि आपका जो है इस साइड में जो है मतलब गैलरी में जो है गैलरी में गए और आपका जो है यह वाला जो है इमेज है, इमेज तो फ्रेंड्स अभी नहीं आ रहा है। तो जो आपका जो है मान लीजिए कि जो कोई सा भी जो है इमेज है जैसा कि जो है यह वाला है, तो आपको जो ऐसे करना है, शो मोर ऑप्शन में जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के इस जगह से जो आपको जो है कॉपी कर लेना है। आपको कॉपी एस पाथ का ऑप्शन आएगा तो वह पूरा कॉपी करके आपको जो इस जगह पर ही पेस्ट कर देना है। आपका जो है इस जगह पर ही लोकेशन में डबल इन्वर्टेड कॉमा में पेस्ट कर देना है। फिर img equal to image dot open, यह वाला इमेज पाथ इस जगह पर आप लिख देंगे तो आपका plt dot imshow img plt dot axis of plt dot show, इतना कमांड आपको लिखने के बाद आपको जो है कोड को रन कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि जो है यह वाला इमेज जो है मेरा इतना मेरा इसमें पर ही है। तो फिर अब जाकर आगे में आपको जो 4-5 जो कमांड इंपोर्ट करना पड़ेगा जो आपको बहुत ही काम करेगा। सबसे पहले तो पांडास लाइब्रेरी को इंपोर्ट करेंगे क्योंकि हमें जो है उस जगह का डेटा सेट लाने के लिए पांडास लाइब्रेरी का हम लोग यूज करेंगे। CSV file है हमारे पास। Import NumPy as np, seaborn as np, matplotlib pyplot, import warnings, warning dot filter, इस जगह करके आपको जो है कोड रन कर देना है। तो देख सकते हैं अभी कोड रन हो गया। अब जाकर आपको आशा करते हैं कि फ्रेंड्स आपको जो है डेटा सेट इंपोर्ट करने आता होगा। अगर आपको फ्रेंड्स इसका जो है ये वाला फाइल का जो CSV file चाहिए तो जो आप कमेंट करके के जो है बता दीजिएगा कि मैं आपको जो है आपको जो है बता दूंगा कि जो है क्या क्या है, कि मतलब कि आपके कमेंट में ही मतलब CSV file का जो है वो डेटा सेट का जो है लिंक मैं डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो इस जगह पर ही मेरा जो है डेटा सेट में car name, year, selling price, present price, kilometre, fuel type, seller type, transmission और ऑनर है कि उसका कितना ऑनर है। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इस जगह पर ही ना यह वाला जो है डेटा सेट में ना मेरा जो है 2-3 ठो जो है कॉलम जो है ना वह खराब कॉलम देख सकते हैं, यह हमारा फालतू का ऐड हो गया। इसको रिमूव करने के लिए आपको जो इस जगह पर ही जो है रिमूव करना है। अगर आपका डेटा सेट में फालतू में कोई कॉलम नहीं है तो आप रिमूव मत कीजिए। इस जगह आप देख सकते हैं कि मैंने कॉलम का नाम लिख दिया इस टाइप में, in place equal to true. तो अब हमारा जो है df ये हमारा राइट वैल्यू आ गया, देख सकते हैं कितने आसानी तरीके से आ गया है। हमें जो है इसमें से सेलिंग प्राइस को प्रिडिक्ट करना है कि जो है प्रेजेंट प्राइस उसका इतना है कि यह जो है कितना में सेल करना चाहता है वह वाला प्राइस प्रिडिक्ट करना है। तो चलिए अब जो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले df.head का जो आपको दिखा देना है, फिर जाकर जो है उसके नीचे में df.tail करके आपको दिखा देना। आपको हर एक प्रोजेक्ट में सेम करना है। फिर आप कॉलम्स चेक देख लीजिए, देख सकते हैं df.columns, car name, year, selling price, present price, kilometre, fuel type, seller type, transmission, इतना सारा जो है यह है। अब इसका आप सेव चेक कर लीजिए, देख सकते हैं df.exploratory data analysis के अंदर में ये आता है। df.set shape, here we can see that there is data set, there are 300 rows and 9 columns। उसके नीचे में आप जो है स्पेशल मतलब df.shape और कॉलम का जो है अलग से जो है प्रिडिक्ट करके दिखा दीजिए कि भाई देख लो इसमें मैनुअली इसमें पर ही कितना कितना है, तो आपका दो ठो अच्छा से दिख जाएगा। इस जगह आपको दिख रहा होगा। फिर जाकर df.describe कर देंगे कि हमारा टोटल पता चल जाएगा। देख सकते हैं कि 301, 301, 301, 301 और 301, मतलब कोई भी नल वैल्यू इसमें प्रेजेंट नहीं है। आप डेटा टाइप चेक कर सकते हैं df.dtypes करके, इसे मैं रन कर देता हूँ। तो एक मिनट फ्रेंड्स, मैं जो है इस जगह पर ही जो है सेल करके ऑल आउटपुट को जो सबसे पहले क्लियर कर लेता हूँ। इस जगह पर से जल्दी जल्दी मैं जो है मैं आपको जितना जितना समझा दिया हूँ उतना को जो है कोड को रन कर देता हूँ। उस जगह पर ही आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जैसे हाँ, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो df.describe तक मैंने बता दिया था, डेटा टाइप भी बता दिया। हाँ, तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हैं कि आप ईयर वाइज तो जो है आपका प्राइस तो जो है डिपेंड करेगा नहीं कि जो आप जो है 2018 में जो है मतलब कि जो बेच रहे हैं कि जो है कब बेच रहे हैं। इसी कारण से हम जो ये जो ईयर है इसको हम लोग इंडेक्स में डाल देते हैं। इससे हमारा यह होगा कि यह जो है यह अब ईयर कॉलम जो है अब ये कॉलम में डिफाइन नहीं होगा। तो अब जो है इसे मैं जो है रन कर देता हूँ इस टाइप में लिखकर df.set index year in place equal to true। अब आप जो है df का जो है देख सकते हैं कि जो है ईयर हमारा हट चुका है कॉलम से। तो अब देख सकते हैं ईयर हमारा इस जगह आ गया। अगर आप इसका जो है df.column check करेंगे तो जो है अब मैं इसे जो है रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं ईयर वाला हट गया, क्योंकि ईयर से तो हमें लेना ही देना नहीं, हमें तो कार का नाम, selling price, present price, kilometre उतना सब होना चाहिए। नल वैल्यू को चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स।
देख सकते हैं इधर एक तो भी नल वैल्यू नहीं है। चलिए अब जो इस टाइप में जो दिखाकर आप यूनिक वैल्यू चेक कर सकते हैं। जैसे फ्यूल टाइप में 3 ठो है, पेट्रोल का है, डीजल और सीएनजी है। सेलर टाइप में क्या है तो डीलर और इंडिविजुअल है। ट्रांसमिशन मैनुअल और ऑटोमेटिक। ऑनर देख सकते हैं कि इसका 0 1 3 मतलब एक भी ऑनर नहीं है, एक ऑनर है और इसका 3 ऑनर है। अब हीट मैप के जरिए हम लोग पता करेंगे कि नल वैल्यू है कि नहीं। तो हीट मैप देख सकते हैं कि सब हर एक का जो कलर सेम है, तो इसका मतलब यह है कि जो इसमें कोई भी नल वैल्यू नहीं है। तो फ्रेंड्स आप जो no null value present in this data set. फिर जाकर आप जो है हर एक कॉलम में से जो है वैल्यू काउंट कर लीजिए कि आपका कितना है। For I in df dot columns print df I dot value counts print slash करके इस कॉलम को कमांड कर लिखेंगे। तो फ्रेंड्स यह सब मैंने जो है बहुत सारा वीडियो में जो बता रखा है कि मैं हर एक वीडियो में सेम प्रोसेस अपनाता हूँ कि आपको जो है कहीं भी प्रॉब्लम ना हो। इसी कारण से अभी जो आप देख सकते हैं कि सिटी में 26 है, कोरोला एल्टिस में 16 है, देख सकते हैं सबका जो प्रेजेंट वैल्यू आ गया। देख सकते हैं कि जो पेट्रोल गैस जो है सबसे ज़्यादा यूज हो रहा है, पेट्रोल वाला गाड़ी सबसे ज़्यादा कारगर साबित हो रहा है क्योंकि बहुत बंदे पेट्रोल वाला गाड़ी खरीद रहे हैं। सीएनजी गैस तो अभी के समय में नहीं चल रहा है, इसी कारण से केवल 2 ही बंदे ने खरीदा है, देख सकते हैं। और बहुत सारा बंदे लोग जो होते हैं जो है वो डीलर से खरीदना पसंद कर रहे हैं, इंडिविजुअल से उतना बंदा पसंद नहीं कर रहे हैं। मैनुअल 261 है और ऑटोमेटिक 40 है। तो इसे देख सकते हैं जिसका 0 ऑनर है वह गाड़ी इसमें बहुत ज़्यादा डेटा सेट में है। चलिए अब जो है कैटेगरिकल कॉलम और न्यूमेरिकल कॉलम को अलग अलग कर देते हैं। यह आपका बहुत अहम रोल निभाता है, आगे मैं बात बताऊंगा कि आपका कहाँ रोल निभाता है। For I in df dot d types dot index, df dot d types अगर ऑब्जेक्ट है तो यह हमारा कैटेगरिकल कॉलम डॉट अपेंड इस टाइप में आप लिख सकते हैं। फिर जाकर आपका numerical column equal to this से डिफाइन कर दीजिए। सबसे पहले df dot not equal to object है तो आपका जो न्यूमेरिकल कॉलम में होगा, इसे मैं रन करता हूँ। तो जैसा कि आपको पता है कि जो है कार नेम हमारा अल्फाबेटिकल में था, fuel type, seller type, transmission, selling price हमारा नंबर में है, इसी कारण से न्यूमेरिकल, प्रेजेंट प्राइस ये सब हमारा न्यूमेरिकल में है। चलिए अब number of unique value check कर लेते हैं सब में। तो देख सकते हैं कि कार में 98 कार का जो इसमें जिक्र किया गया है, कार नेम में 98, सेलिंग प्राइस 156 यूनिक है, फ्यूल टाइप 3 है, सेलर टाइप 2 है, ट्रांसमिशन और ऑनर। अब जाके विजुलाइज दी डेटा करके आप अपने से विजुलाइज करके समझ सकते हैं कि देख सकते हैं कि इसमें आप ग्राफ के जरिए भी पता लगा लिए कि पेट्रोल वाला गाड़ी सबसे ज़्यादा बिक रहा है। अब सेलर टाइप में देख सकते हैं कि जो है कौन सा सेलर टाइप है, तो भाई डीलर जो है सबसे ज़्यादा है। हमें इधर देखने की भी दरकार नहीं पड़ा, हमने बता दिया कि भाई डीलर जो है वह सबसे ज़्यादा यूज हो रहा है। ट्रांसमिशन में कौन है सबसे ज़्यादा, तो ट्रांसमिशन में मैनुअल वाला सबसे अधिक है।
ऑनर में देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस का काउंट प्लॉट का यूज़ करके मैंने हर एक वीडियो में इसका यूज़ किया, इसी कारण से मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा इस वीडियो में। तो आप देख सकते हैं जिसके पास 0 है वह जो है सबसे ज़्यादा है। अब डेटा डिस्ट्रीब्यूट किस तरह से जो डेटा डिस्ट्रीब्यूट हुआ है आप वो भी चेक कर सकते हैं। Plot number equal to 1 for column in numerical column, if plot number less than equal to 4 तो axplt dot subplot 2, 2, plot number, ये वाला प्लॉट नंबर हमारा है। sns dot displot df column comma color m plt dot x label column comma font size 12, फिर जाकर एल्स ब्रेक करके आप जो इस लिख देंगे तो आपका जो डेटा किस तरह से और फ्रेंड्स याद रखिए यह जो डेटा केवल न्यूमेरिकल कॉलम का ही बताता है, यह केवल डिस्ट्रीब्यूटेड न्यूमेरिकल कॉलम में ही डेटा होता है, अल्फाबेटिकल कॉलम में जो है या आप इसका यूज मत कीजिए। इसी कारण से आपको केवल न्यूमेरिकल कॉलम को ही देखना है। आप देख सकते हैं कि जो डेटा सेलिंग प्राइस में 0 से स्टार्ट होकर यह आखिरी डेटा 20 तक गया है। देख सकते हैं इधर से भी 0 से स्टार्ट होकर प्रेजेंट वैल्यू से लेके 50 तक गया है। देख सकते हैं पूरा 4 लाख तक गया। मल्टीवेरिएट एनालिसिस में आप जो है आपको पूरा A to Z data मिल जाएगा कि फ्यूल टाइप से आप मैनुअली चेक कर सकते हैं कि फ्यूल टाइप में जो है क्या क्या है, इसमें आपका हर एक चीज़ बता देगा। देख सकते हैं जैसा कि आपको जो है बता दिया फ्यूल टाइप में सेलिंग प्राइस वाइज सबसे ज़्यादा किसका है, तो हाईएस्ट में इतना है 30 है, प्रेजेंट प्राइस इतना है। देख सकते हैं पेट्रोल का है तो पेट्रोल सबसे ज़्यादा यूजेबल है एज कम्पेयर टू CNG। आप ग्राफ के जरिए भी चेक कर सकते हैं। सेलर टाइप और ट्रांसमिशन में भी आप जो है डायरेक्ट चेक कर सकते हैं, आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप ये पेयर प्लॉट का कमांड लिख दीजिए जिस टाइप का मैंने लिखा है, आपका कोई सा भी डेटा सेट आप जो आराम से पता कर सकते हैं। तो देख सकते हैं पेयर प्लॉट में सबसे ज़्यादा डीलर को जो इंडिविजुअल को यूज़ किया गया इस जगह, इंडिविजुअल सेलिंग प्राइस में इंडिविजुअल सबसे ज़्यादा पर ही कारगर साबित हो रहा है। देख सकते हैं किलोमीटर में सबसे ज़्यादा डीलर का यूज़ हुआ है, डीलर के ऑनर में भी, ट्रांसमिशन में भी आप देख सकते हैं। इसी तरह से आप आगे भी जो चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इतना करने के बाद आउटलायर चेक करना है कि आउटलायर है कितना है। तो देख सकते हैं जैसा जैसा मैंने लिखा है वैसे ही लिखिएगा, नहीं तो आपका जो है प्रॉब्लम हो जाएगा। Number numerical columns equal to length numerical column, जो मैंने ऊपर में डिफाइन करके रखा था, जिसको मैंने आपको बताया था कि वह जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है इसमें। तो देख सकते हैं कि नंबर रो 5, नंबर कॉलम 4, फिर जाकर दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आप देख सकते हैं plt dot figure size इतना है, plot number equal to 1, for column equal to numerical, if total subplot इतना है, ax dot subplot इतना है। तो आप इस टाइप का जो है कमांड लिखकर एक ही बार में आप जो है सबका आउटलायर चेक कर सकते हैं। फिलहाल यह थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, मैंने इसके जो है पिछला वीडियो में इसे थोड़ा शॉर्ट प्रोसेस बताया था, आप वो वाला प्रोसेस भी जाकर मस्ट वॉच कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो इस जगह पर ही आपको क्या करना है, आप जो है एसएस ले स्क्रीनशॉट भी आप इसका ले सकते हैं आप बनाने के लिए। प्लॉट नंबर इतना इतना, x equal to subplot number rows comma number columns plt dot show। अभी मैं फ्रेंड्स इतना टाइम नहीं है, अभी मैं जो इसे रन करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि जो है इसमें आपका selling price, present price, kilometre और ऑनर, ये इसमें आपको सब में जो है मतलब कि क्या दिख रहा है कि सब में आउटलायर है। आउटलायर कैसे पता किया मैंने, देख सकते हैं इतना सारा जो डैश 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 बिंदु बिंदु है, यह सब आउटलायर का डिनोट करता है। तो देख सकते हैं here is the selling price is my target variable. जैसा कि आपको पता है सेलिंग प्राइस हमारा टारगेट वेरिएबल, तो इसी कारण से हम जो हमारा टारगेट वेरिएबल रहता है उसका आउटलायर आपको चेंज नहीं करना है। एक बात याद रखिए, उसका आउटलायर आपको रिमूव नहीं करना है, उसका आउटलायर वैसे का वैसे ही रहेगा। बात बाकी इसके बगल में प्रेजेंट प्राइस, किलोमीटर ड्राइवर, ये तीन ठो का आउटलायर हम आपको चेंज करके बताते हैं। इसे मैं रन कर देता हूँ। अब आउटलायर रिमूव करने के लिए हमने IQR method का यूज़ किया है। देख सकते हैं कॉलम्स ऑफ इंटरेस्ट, यह कॉल जितना जितना का जो है मतलब रिमूव करना था सब मैंने ले लिया। जैसा कि सेलिंग प्राइस मैंने नहीं लिया है क्योंकि हमें उसका जो है नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं DF column of interest, यह वाला कॉलम है, यह quantile lower bound Q1 DF column of interest greater than lower bound this this। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि आपको जो यहाँ आपको ये वाला समझ में आ रहा होगा। तो फिर चलिए अब जो है मतलब कि इस जगह का जो पूरा कमांड देख सकते हैं, any axis equal to 1। तो आप भी मतलब इस टाइप का जो है कमांड लिख के आप हर एक डेटा सेट में आप इसका यूज कर सकते हैं। मैं फ्रेंड्स हर एक डेटा सेट में इसका जो है यूज कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इस जगह पर ही डेटा फ्रेम आफ्टर रिमूवल इतना है। तो चलिए अब जो है देखते हैं ये इसमें कुछ सही हुआ कि नहीं। इस जगह पर ही हमने नीचे में लिखा है कुछ नहीं है फ्रेंड्स, यह सब जो है मैंने जैसे ही इसमें यूज़ किया था ना ये वाला निकालने के लिए, वैसे ही मैंने किया। बस केवल हमने जो इस जगह एक नया अब हमारा आ गया है, तो DF1 हमारा एक नया डेटा सेट में अब डेटा फ्रेम में ऐड हो रहा है। तो बस केवल मैंने DF1 को ही किया है, जैसा कि आप देख सकते हैं इस जगह पर मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो मैंने जैसे ही नीचे में चेक किया है तो आप देख सकते हैं मैंने DF1 का यूज़ किया है। तो आपको दिख रहा होगा कि एक बार रिमूव करने के बाद आउटलायर अभी भी थोड़ा सा है, इसमें का तो रिमूव हो गया लेकिन यह दो में का है। तो हमें और एक बार जो है इस जगह पर ही मैंने सेम चीज लिखा है जो है सबको present price, kilometre drive and owner. तो मैं जो है बस केवल इतना ही रखना चाहता हूँ, या आप इस जगह पर ही भी जो है प्रेजेंट प्राइस क्या है अभी जो है मतलब कि जो है फिर से देख लीजिए, present price KMS driven, present price car price का हो गया, प्रेजेंट प्राइस, ठीक है फ्रेंड्स। ऊपर वाला में से मैं KMS driver ले लेता हूँ। तो देख सकते हैं इस जगह पर ही हमारा KMS driver है। अब जो जो आपका आउटलायर बचा है वह आउटलायर को आप जो इस जगह पर ही दे दीजिए, KMS driver और क्या है ऑनर, नहीं ऑनर का फ्रेंड्स तो हो गया, आप देख सकते हैं ऑनर का तो इस जगह हो गया। अब आपको जो है सिंपल में जो है मैंने वही कोड को दोबारा लिख दिया है और बस केवल DF का जगह DF1 लिखकर कोड को रन कर दिया। देख सकते हैं इसमें भी बहुत सारा आउटलायर रिमूव हुआ। अब इस जगह को कोड को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं कितने सुंदर में हमारा आउटलायर पूरा रिमूव हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आशा करते हैं। सबसे पहले मैंने क्या किया, चेकिंग किया। सबसे पहले चेकिंग कैसे किया, यह आप कमांड देख सकते हैं, मैंने क्या कमांड लिखा है, आसानी तरीके से आपका भी हो जाएगा। तो इस जगह पर ही मैंने कोड को रखा। अब IQR method से सबसे पहले तो मैंने इस जगह पर ही इसको फिर चेक किया ऐसे करके। अभी सेम टू सेम इसी यही कमांड लिखिएगा। इतना सारा लिखने के बाद साइड में जो आप जो है देख सकते हैं कि जो है क्या जो है मतलब कि मैंने और लिखा है इस जगह पर जो आपका नहीं दिख रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो है इस जगह पर ही any axis equal to 1 इस टाइप का कमांड लिखा है मैंने, इधर पर ही भी रन कर दिया। फिर नीचे में मैंने क्या लिखा उसी के नीचे कि बस केवल ऊपर वाला कंट्रोल सी से कॉपी किया, इधर पर ही पेस्ट कर दिया, बस df का जगह df1 दे दिया हो। एक बात गौर कीजिएगा। और इस जगह पर ही मैंने df1 ही रखा है क्योंकि हमारा चेंज होते रहता है, इसी कारण से मैंने इस जगह पर ही वही सब रखा है। आशा करते हैं कि आपको भी समझ में आ रहा होगा। अब हमें जो है आउटलायर चेक करने के बाद स्क्यूनेस चेक करना है, और स्क्यूनेस चेक करने के लिए आपको सबसे पहले कैटेगरिकल कॉलम को न्यूमेरिकल कॉलम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए यह कमांड देख सकते हैं, from sklearn dot preprocessing import ordinal encoder df1। अब हमारा तो नया df1 है तो df1 column लेंगे। डेटा टाइप्स ऑब्जेक्ट, जो जो ऑब्जेक्ट डेटा टाइप है उसी को बस ट्रांसफॉर्म करेगा, बाद बाकी किसी को नहीं। यह कमांड देख सकते हैं। अब मैं इसे जो रन कर देता हूँ तो देख सकते हैं कि जो है कार नेम भी इसमें चेंज हो गया, सेलिंग प्राइस भी इसमें चेंज हो गया, परचेज प्राइस भी, इतना इतना सब कुछ चेंज हो गया। तो अब जाकर स्क्यूनेस चेक करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि df1.skew देख सकते हैं स्क्यूनेस हमारा जो है किसमें ज़्यादा लग रहा है आपको चेक करके बताइए। जिसका एक से अधिक रहता है उसका स्क्यूनेस ज़्यादा रहता है। तो देख सकते हैं एक से अधिक सेलिंग प्राइस में है, लेकिन सेलिंग प्राइस हमारा टारगेट वेरिएबल है फ्रेंड, तो इसी कारण से आप सेलिंग प्राइस का स्क्यूनेस आप चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे ही मैंने इधर लिखा तो आपको जब हीट मैप के जो है के जरिए आपको जो है पता करना है कि हमारा क्या है। अब मैं आपको हीट मैप के जरिए पता करवाता हूँ कि कैसे स्क्यूनेस चेक होता है। यह कमांड आप लिख दीजिएगा plt.figure heat map का कमांड है, dfd.correlation blue जैसे से मैंने लिखा है ये आप लिख दीजिएगा मस्ट। इसको आप रन कर दीजिए तो देख सकते हैं कि यह हमारा हीट मैप का जो है कमांड है। इस जगह पर का जो है मेन आपका फ्रंट फोकस यहाँ है sns.heatmap। यह वाला हीट मैप में आपको पूरा एक्यूरेट बताता है। तो हमारा टारगेट वेरिएबल कौन सा है, यह वाला कॉलम, यह वाला है ना, सेलिंग प्राइस ही है ना। तो आपका जो टारगेट वेरिएबल है उस जगह पर ही कॉलम पे आइए इस जगह, और आपको रेड कलर का जो है चेक करना है। रेड कलर का ही केवल स्क्यूनेस अधिक है, बात बाकी आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर से लेना देना ना नीचे से। देख सकते हैं 0.57, 0.1, 0.87। यह फ्रेंड बहुत ही अच्छा जो आउटलायर है, जबकि मैंने देखा तो इस जगह पर ही बहुत ये था। तो हमारा देख सकते हैं यह सब सही कलर है, लेकिन यह जो आप जो कलर देख रहे हैं यह वाला 0.12 वाला, इसमें आपको रेड दिख रहा है, क्योंकि मैं बस केवल यही कॉलम चेक कर रहा हूँ क्योंकि सेलिंग प्राइस हमारा टारगेट वेरिएबल है। तो इस जगह पर ही 0.12 हमें सेलिंग प्राइस का जो किसमें आ रहा है, तो हमारा यह KMM driver में जो है हमें जो है मतलब कि 0.12 का ही बस केवल आ रहा है। तो जो मतलब कि हम जो है मतलब टोटली तरीका से हमारा जो है यह वाला सही है, इसमें जो है कोई सा भी कॉलम में आपको जो है प्रॉब्लम नहीं है, आपका कोई भी जो है कॉलम रेड कलर में जो है नहीं आ रहा है, इसी कारण से हम जो है इसे चेंज नहीं कर सकते इस जगह। जैसा कि आप दिख रहा होगा यह वाला कलर और इस कलर में आपको जो है डिफरेंस नजर आ रहा होगा कि यह हल्का पिंक कलर है, यह हल्का रेड कलर है, यह दोनों सेम कलर नहीं है। तो इसी कारण से हमारा जो सेलिंग प्राइस में कोई भी जो है अभी स्क्यूनेस नहीं है, इसे हमें कोई भी स्क्यूनेस चेंज करने का दरकार नहीं है। अगर आपका जो रेड कलर में आ जाएगा इस जगह पर ही तो आपको जो है प्रॉब्लम है, नहीं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं कि जो मैंने 18 से कम लिया है क्योंकि हमें पता नहीं है कि भाई कॉलम कितना है, इसी कारण से हमने 18 से अधिक ले लिया। देख सकते हैं यह कमांड लिखकर आप जो है मतलब आसानी तरीके से कर सकते हैं। इस जगह पर ही जो है 5-6 कॉलम का जो आप डेटा डिस्ट्रीब्यूशन चेक कर सकते हैं कितने अच्छे से, जिसका नेगेटिव में है। और एक बात फ्रेंड, जिसका नेगेटिव में है उसका भी स्क्यूनेस आप चेंज नहीं कर सकते हैं, इसी कारण से आप जो है आगे बढ़ते हैं। अब स्प्लिट the target variable में सबसे पहले तो आपको जो है टारगेट वेरिएबल को रिमूव करना है, तो df1 dot drop कर देंगे सेलिंग प्राइस को, comma x equal to 1, y equal to df1 dot df1। Selling price को जो कॉलम को ड्रॉप करना है आपको x में लिखना है, और जो कॉलम आपका टारगेट वेरिएबल है उसको आपको सेपरेट कर देना है y वाले कॉलम में। फिर यह कमांड लिखकर आप जो है यह इस चीज को रन कर दीजिए। Y dot value counts में जो है इस जगह पर ही हमारा जो है अब हमारा वैल्यू काउंट होगा। तो आप देख सकते हैं कि जो है इसमें हमारा जो है वैल्यू आ गया है, यह सब वैल्यू प्रिडिक्ट होके आएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आपको जो है मतलब कि जो है बहुत सारा लाइब्रेरी इंपोर्ट कर देना है। देख सकते हैं जैसा कि मैंने train test split, mean absolute error, gradient booster, random forest, regression वाला सारा लाइब्रेरी इंपोर्ट कर दिया है। इसे मैं रन करता हूँ। तो अब आपका मेन फोकस इस जगह पर ही है friend, max A accuracy equal to 0। अब आपका एक्यूरेसी पता करना है कि आपका कितना एक्यूरेसी है। Max RS equal to 0 for I in range 1, 200 x train, x train x, y। और आपको रैंडम स्टेट पता करना पड़ेगा कि कितना रैंडम स्टेट है। तो अब आप जो है मतलब कि जो है रन कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने रैंडम फॉरेस्ट के रिग्रेशन को लिया है, आप कोई सा भी कमांड ले सकते हैं। अभी मैं आपको जो है लेकर बताऊंगा कि आपका मैंने इसे क्यों लिया है और आप कैसे पता कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से कि हमारा कौन सा बेस्ट मॉडल है। तो rfr.fit x train, y train predict equal to rfr.predict x test accuracy r2 if accuracy इतना इतना, तो आपका हमारा प्रिंट हो जाएगा। तो मैं इसे जो है रन कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स इसमें आपका थोड़ा सा टाइम लग सकता है। यह रहा हमारा कमांड, आप भी जो है आसानी तरीके से जो इस जगह पर ही कमांड लिखकर रन कर सकते हैं। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक मैं वीडियो को जो है थोड़ा देर के लिए पॉज करता हूँ।
और एक बात फ्रेंड्स, इसमें आपका थोड़ा सा टाइम लग सकता है, 1-2 मिनट का, इसी कारण से आप जो है थोड़ा वेट कर लीजिए। जैसे मैंने किया तो आप इसका एक्यूरेसी देख सकते हैं कि 93% का इसमें एक्यूरेसी मिल रहा है, जिसका रैंडम स्टेट 73 है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब बोलेंगे कि भाई तूने linear regression का यूज करके क्यों नहीं देखा। कोई बात नहीं फ्रेंड्स, आप इस जगह इसका भी ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेशन भी चेक कर लीजिए। मैं इस जगह फिर से बस केवल आपको इस जगह का वैल्यू चेंज करना है, बाद बाकी आपको कुछ नहीं करना है। इस जगह का वैल्यू चेंज करते रहना है और आपको एक्यूरेसी चेक पता करते रहना है कि किसमें हमारा बेस्ट एक्यूरेसी आ रहा है। बस आपको नोट करना है कि रैंडम फॉरेस्ट में हमारा जो एक्यूरेसी है वह हमारा 93% था। तो अब ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेशन में हम देखते हैं कि जो हमारा कितना परसेंट का एक्यूरेसी आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें भी जो देख सकते हैं कि इसमें भी हमारा 93% का एक्यूरेसी आया है। इसमें भी जो मतलब हम इसका भी जो यूज़ कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो अब चलिए डिसीजन ट्री रिग्रेशन का भी जो देख लेते हैं, इसे भी जो है हम जो चेक कर लेते हैं। बस केवल आपको देख सकते हैं 91% का जो एक्यूरेसी है। तो फ्रेंड्स आप रैंडम फॉरेस्ट और ग्रेडियंट बूस्टिंग का जो है यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमारा 93% एक्यूरेसी फ्रेंड्स आप समझ रहे हैं 93% कितना है। मैं इसे जो है कोड लिख कर रन कर देता हूँ रैंडम फॉरेस्ट वाला। 93% का एक्यूरेसी फ्रेंड्स बहुत ही बेहतरीन एक्यूरेसी होता है। यह एक्यूरेसी कम नहीं है, जैसा कि आप नहीं बोल सकते कि भाई बहुत ही लो एक्यूरेसी है। अब मैं जो है इतना सब जो है रिमूव कर देता हूँ, नहीं रिमूव कैसे ही रहने देते हैं। तो इसमें हमारा थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि रैंडम स्टेट पता कर रहा ना कि पूरी तरह से। तो फ्रेंड्स मैं फिर से जो है वीडियो को थोड़ा देर के लिए पॉज करता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें 93.8 का एक्यूरेसी है, इसी कारण से मैंने रैंडम फॉरेस्ट का जो है यूज़ किया था। देख सकते हैं now we can clear see that random forest is my best model. अब मैं इसे भी रन करता हूँ। अब आपको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट क्रिएट करना है। देख सकते हैं एक्स ट्रेन इक्वल टू इतना इतना इतना, train test comma 0.30, random state equal to. अब ये वाला जो रैंडम स्टेट हमारा आया ना 73, इधर आपका जो भी आए, इधर आपका 22 भी आए, तो इस जगह पर ही आपको 22 लिखकर कोड को रन कर देना है। देख सकते हैं रन हो गया। अब आपको जो है RFR dot fit करना ही है। RFR मैंने कहाँ से लिया, तो भाई देख सकते हैं मैंने इस जगह पर ही जो है डिफाइन कर रखा है RFR dot fit. तो इसी कारण से हमने जो है इस जगह से जो है यह RFR लिया है। इसे मैं रन कर देता हूँ। देख सकते हैं रैंडम फॉरेस्ट डिफाइन हो गया फिट ट्रेन वाई में। अब फिर जाकर उसी के नीचे में RFR, यही वाला RFR को इस जगह पर ही लिखकर यह सब सेम कमांड में आपको रन करा देना है। अब इस जगह पर ही आपका एक्यूरेसी पता चल जाएगा, मीन स्क्वायर्ड एरर भी आ जाएगा इस जगह पर ही इस कमांड से R2 को स्क्वायर कॉमा इतना। तो देख सकते हैं कि 93.48 का जो एक्यूरेसी हमारा आया है, नीचे वाला मीन स्क्वायर्ड एरर है। तो अब हम जो है लाइब्रेरी को सेव करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा क्योंकि मैंने बहुत सारा प्रोजेक्ट बनाया है।
Import joblib, joblib dot dump, यह RFR आपको यह वाला जो आप RFR आपने लिखा है इस जगह, यही वाला सेम टू सेम आपको जो है इस जगह लिखना है। फिर आपको एक नाम देना है, जैसे मैंने लिखा है car price predict dot pickle library में यूज हो रहा है। तो फिर जाकर इस जगह पर इंपोर्ट करना है पिकल लाइब्रेरी, या तो डंप हो गया। अब इधर मैं इसे ओपन कर रहा हूँ, तो ओपन करने का कमांड देख सकते हैं, यह RFR लिखना है, इसे मैं रन करता हूँ। इस जगह भी जो मैं इसे भी जो रन कर देता हूँ, इस जगह भी रन कर दिया। तो अब प्रिडिक्टिंग the same model, अब आपको सेम मॉडल का एक्यूरेसी बताएगा टोटल कितना एक्यूरेसी आपका आया है। इस प्रकार में load model equal to pickle, आप देख सकते हैं यह वाला पिकल जो है, जो मैंने इस जगह पिकल डॉट डंप लिखा है वही वाला पिकल इस जगह भी लिखा है। ओपन करने के लिए बोल रहे हैं, यह वाला कार स्पीड मैंने यह वाला चीज टोटली कॉपी करके इस जगह पर पेस्ट कर दिया है, comma RB load score multiply 100। तो देख सकते हैं हमारा आखिरी एक्यूरेसी है 93.48, जो ऑलमोस्ट 94% का एक्यूरेसी दे रहा है। तो फ्रेंड्स सॉरी, यह भी आप जो है बता सकते हैं कंक्लूजन है pd dot data frame load model dot predict इतना इतना प्रिडिक्ट और ओरिजिनल में आपको जो है यह फ्रेंड्स आपको उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको बताता है कि जो जैसा कि ओरिजिनल वैल्यू हमारा 0.45 था, हमने प्रिडिक्ट किया 0.44, 8.99 था, हमने प्रिडिक्ट किया 7.99, 8.6। देख सकते हैं पूरा एकदम लगभग बराबरी का ही बता रहा है, तो ना ज़्यादा इधर ना ज़्यादा उधर बता रहा है। देख सकते हैं 0.7 है 0.9, लगभग 0.7 भी 1 में ही नियरेस्ट होता है, 0.9 का भी 1 में ही नियरेस्ट होता है। चलिए अब जो है एक्यूरेट कार प्राइस प्रिडिक्ट करके बताते हैं आपको कैसे करना है। सबसे पहले तो जो आपको जो इस जगह पर ही जाना है, तो आप फ्रेंड्स इस जगह पर इसे जो है इसे आप कॉपी कर लीजिए इस जगह पर इसे, क्योंकि हमें यही डेटा से ना निकालना है, पूरा नहीं फ्रेंड्स, पूरा नहीं कॉपी करना है, बस केवल ये वाला एक रो ही कॉपी करना है। चलिए इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। बस सेलिंग प्राइस हमने हटा देना है हमें, क्योंकि सेलिंग प्राइस तो हमें प्रिडिक्ट करना है। तो इसे सेलिंग प्राइस हमारा 3.35 है, देखते हैं कितना प्रिडिक्ट करके बता रहा है ये। तो इस जगह पर ही आपको लिख देना है ऐसे, इसको यहाँ से काटना है CTRL से, आपको इस जगह पर इसे कॉमा दे देना है, इसको काट के बस कॉमा दे देना है। तो जैसा कि आपको पता होगा 3.35 हमारा सेलिंग प्राइस, तो इसे हमें नहीं रखना है। अब जाकर हमें जो है, क्योंकि सेलिंग प्राइस तो हमें प्रिडिक्ट करना है ना, हमारे पास तो डेटा इतना ही रहेगा कि उसका परचेज प्राइस कितना में है, कितना ऑनर है उसका। RFR dot predict input data prediction, इसे मैं रन करता हूँ। तो देख सकते हैं कि 3.65 ऑलमोस्ट एक्यूरेसी के बराबर ही है, 3.55 और 3.65 में उतना बड़ा अंतर नहीं है। चलिए फ्रेंड्स, तो कोई और डेटा भी आपके लिए जो है लेके बता देता हूँ। जैसा कि नीचे से कोई डेटा लेते हैं तो ये वाला लेते हैं डेटा, ये वाला जो है डेटा लेते हैं, आखिरी वाला डेटा है, सही है। देख सकते हैं 5.30 इसका जो है, इसमें देखते हैं लगभग कितना का एक्यूरेसी बता रहा है। इसका तो एक्यूरेसी पूरा परफेक्ट बताया है। बस केवल आपको कुछ नहीं करना है, इस जगह पर इस सॉरी फ्रेंड्स वो उल्टा वाला रिमूव हो गया, इस जगह से इसको काट के कॉमा, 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 और यह हमारा सेलिंग प्राइस है जो 5.30 का है। चलिए फ्रेंड्स इधर भी रन करके देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर में 5.163, 5.30 प्रिडिक्ट ओरिजिनल वैल्यू था, 5.16 हमारा वैल्यू है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ देख सकते हैं कि this is my overall prediction, ये हमारा पूरा ओवरऑल प्रेडिक्शन है। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। मैं आपके लिए बहुत सारा जो है इसी टाइप का मशीन लर्निंग का प्रोजेक्ट और लाता रहूँगा। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स। ऐसे ही मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए।